हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल कुछ पापी में आपका स्वागत है सीधी बात नो बगवास तो आपको लिस्ट पता चल चुकी है नोमिनेशन की कि किसको नोमिनेट किया गया है तो इस मुझे बार बार बताने की जरुत नहीं है वस यह बताना है कि अगर आप म मैं ताजा ख़बर क्या निकल के आ रही है तो अभी मैं रात के 10-30 बच रहोंगे तब यह वीडियो में और बोईस दे रही हूं और मुझे नीन भी आ रही है और गरमे इतने भयां करें चलो ठीक है यह तो बगवास हो लिए मेरे मुझे बगवास नहीं करना है तो हुआ य पनी करके रखे हूं यह दोनों ने यह दूसरे से तो पहले टीम में हैव विशाल आप जानते हैं विशाल करटारिया शिवानी और सदा मगभूर और दूसरी टीप में उनके अगेंस्ट है अर्मान कृटिगा अर्मान है कृटिका है नेजी है और एक हूँ बचा हुआ है तो दो टीमें बनाए गई है और दोनों टीमों को बताया गया है कि आपको एक डूसरों की टीम पर आरोप लगाने हैं और आरोप लगाने के बाद कौन उस आरोप को खारिज कर सकता है या उसको मलब कि हुआ हमने यह नहीं किया जो जितने अच्छे से explain करेगा या बताएगा भाया जिसके अपने पक्ष में ज्यादा मजबूती होगी वही टीम यहाँ पर winner होगी और winner कौन decide करेगा भाया winner decide करेगा head of the house तो आप जानते हैं कि इसका winner कौन होगा इसमें तो मतलब बिग बोस की तो यह चाल है पता नहीं बिग बोस क्या चाता है पूरा पबलिक को unfair एक game लग रहा है अब आप मुझे comments box में लिखकर बताएगा कि यह game fair है यह unfair है तो obviously है कि जब रणबीर जी की decide करना है तो वो team को पूरा राशन पानी दिये दिया जाएगा अब यह बात अलग है कि उसके शाद शेयर करना है या नहीं है आगे क्या rules है वो बिग बोस बताएंगे तो guys यह क्या game में चल रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या लग रहा है आप मुझे comments box में लिखकर बताओ क बिग बोस क्या चाहते हैं और मेकर्स दी क्या बना रहें कि इसे शो के अपने टियार भी लेकर आएंगे किसको निकालना चाहिए किसको निकालना चाहिए आप मुझे comments में लगके बताएं फिर मिलतें next video में thank you झालना चाहिए झाल झाल झाल